नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। Because friends CSIR के अंदर लेटेस्ट स्टेनोग्राफर के साथ साथ जूनियर अकाउंटेंट की और जूनियर सेक्रेटरी की काफ़ी सारी पोस्टें आ चुकी है। सो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। यहाँ पर हम आपको जो है संपूर्ण जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं, जैसा कि क्या आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, कौन-कौन कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई कर सकता है, क्या आपका एजुकेशन का क्राइटेरिया रहने वाला है। सो दोस्तों, ऐसे सारे डाउट्स आपके इस एक ही वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। सो अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। सो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह भर्ती जो है CSIR की तरफ से आ चुकी है, यानी Indian Institute of Toxicology Research Centre की तरफ से यह भर्ती आ चुकी है। सो दोस्तों, यहाँ पर हम आपको जो है सारे डाउट्स इस एक ही वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, नंबर एक पे पोस्ट आपकी जो है जूनियर सेक्रेटरी जो आ रखी है, जिसमें आपकी टोटल पाँच वैकेंसी आ रखी है, जनरल की चार है, एससी कैंडिडेट्स के लिए एक है। सो दोस्तों, आप यहाँ पे जो है अठारह साल से लेके अट्ठाईस साल तक अप्लाई कर सकते हैं और आपसे यहाँ पे क्वालिफिकेशन में जो है बारहवीं पास मांगा गया है। साथ ही साथ आपकी जो है पैंतीस वर्ड पर मिनट आपकी इंग्लिश में टाइपिंग होनी चाहिए और तीस वर्ड पर मिनट आपकी जो है हिंदी में टाइपिंग होनी चाहिए। नेक्स्ट बात की जाए आपकी जो है यहाँ पर जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट की जो फाइनेंस अकाउंट सेक्शन का रहेगा, जिसकी आपकी दो पोस्टें आर के, क्वालिफिकेशंस आपकी बारहवीं पास मांगी गई है। नंबर थर्ड पे आपकी पोस्ट है junior secretary assistant store purchase section की। सो दोस्तों, अट्ठाईस साल तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपकी एक पोस्ट आ रखी है और क्वालिफिकेशन आपकी जो है बारहवीं पास रखी गई है। अब नंबर फोर्थ पे बात की जाए आपकी जूनियर स्टेनोग्राफर की। सो दोस्तों, जूनियर स्टेनोग्राफर में आपसी दो वैकेंसीज आ चुकी है, जो जनरल कैंडिडेट्स के लिए आप कहीं से भी भारत में बिलोंग करते हैं, आप किसी भी राज्य से, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो भर्ती इसमें जो है जूनियर सेक्रेटरी की आ चुकी है आई CSIR के अंदर। सो दोस्तों, इसमें आपसे जो है बारहवीं पास मांगा गया है, यानी अगर आप टेन प्लस टू हैं, साथ ही साथ आपको जो है शॉर्ट हैंड का नॉलेज है, सो दोस्तों आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपकी जो कि बहुत ही हैंडसम यहाँ पे रखी गई है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब बात की जाए कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की, आप अठारह सात दो हज़ार बाईस से लेके अठारह आठ दो हज़ार बाईस तक यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, यानी आवेदन इसके ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। सो दोस्तों, अगर आपने अब तक आवेदन नहीं किया है सो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और देखने के बाद इस भर्ती में जो है अप्लाई जरूर करिएगा। अब दोस्तों, अब हम आपको जो है नेक्स्ट बात की जाए आपके सिलेक्शन प्रोसीजर की। सो दोस्तों, आप अलग-अलग पोस्टों के यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर देख सकते हैं, आपको जो है अलग-अलग फेजेस से होकर गुजरना पड़ेगा। वैसे ही बात की जाए शॉर्ट हैंड की इस सिलेक्शन प्रोसेस की, सो दोस्तों पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, then आपका जो है शॉर्ट हैंड का जो है एक स्किल होगा। आपका दो एग्जाम होंगे, पहले रिटन होगा, फिर आपका जो स्टेनोग्राफी का टेस्ट होगा, उसके बाद दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। अब रिटन एग्जाम में आपका क्या-क्या जो बेस रहने वाला है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, अलग-अलग कैटेगरी का। और इसका जो संपूर्ण notification है वो हमने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप वहां से जाके आसानी से इस संपूर्ण notification को रीड कर सकते हैं दोस्तों। और कैसा आपका एग्जाम रहेगा, कितने नंबर का रहेगा, क्या क्या आपके जो सब्जेक्ट्स रहने वाले एग्जाम में, वो भी संपूर्ण आप यहाँ पे देख सकते हैं। और दोस्तों ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस channel study with HP Swami को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। सो अब बात की जाए नेक्स्ट आपके एज लिमिट्स की। सो दोस्तों आप 18 साल से लेकर 28 साल तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जो इन्होंने साफ साफ दे रखा है। और कैटेगरी वाइज अगर आप कुछ रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे छूट भी दी जा सकती है। सो दोस्तों इस भर्ती के लिए जरूर अप्लाई करेगा। आपको लास्ट डेट जो 18/8/2022 रखी गई है, एक बार आप यहाँ पे आप देख सकते हैं। आवेदन आपको जो केवल ऑनलाइन मोड में ही यहाँ पे फिल करने हैं। सो दोस्तों आवेदन आप जो इसमें जरूर करिएगा और आवेदन आपके जो केवल ऑनलाइन मोड में ही रहेंगे, जो आप यहाँ पे CSIR की इनकी ऑफिशियल वेबसाइट इस पे जो है फिल कर सकते हैं, जैसा कि इन्होंने वेबसाइट पे दे रखी है। सो दोस्तों इनकी इस ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आवेदन जरूर करिएगा और आज के लिए धन्यवाद। सो दोस्तों अब इनकी बात की जाए कुछ एप्लीकेशन फ़ीस की। सो इनकी जो है वन हंड्रेड रुपीज़ यानी सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी जो आप यहाँ पे पे करेंगे। अठारह आठ दो हज़ार बाईस आपकी लास्ट डेट रहने वाली है और आपको जो है ऑनलाइन इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके फिल करना है। सो दोस्तों एक बार इनकी ऑफिशियल वेबसाइट को जरूर आप रीड कर सकते हैं या आप notification में जाके इनकी इस ऑफिशियल वेबसाइट पर क्लिक करें तो यही जो है आपको लिंक आपको लेके जाएगा आपकी इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन वेबसाइट पे। दोस्तों आज के लिए धन्यवाद।